मक्खन और Ghee Processing Operator का परिचय। मक्खन और घी एक दुग्ध उत्पाद है जिसे ताज़ी या किण्वित मलाई को मथकर बनाया जाता है। मक्खन का इस्तेमाल आमतौर पर एक लेप और छौंक के साथ साथ खाना पकाने में, जैसे सेंकने, सॉस बनाने और कढ़ाई में तलने में भी किया जाता है। मक्खन कई तरह के होते हैं, लेकिन आमतौर पर पैस्चराइज क्रीम से बनाने वाले स्वीट क्रीम मक्खन का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। फ्रिज में रहने पर मक्खन ठोस रहता है, लेकिन सामान्य तापमान में नरम होकर फैलने योग्य बन जाता है। वैसे और भी कई फैलने योग्य मक्खन होते हैं जो ठंडे तापमान में भी नरम रहते हैं और इसलिए उन्हें सीधे फ्रिज से निकालकर इस्तेमाल करने में आसानी रह होती है। सभी किस्म के मक्खनों को नमकीन या नमक रहित मक्खनों के रूप में बेचा जाता है। नमक स्वाद लाने के लिए डाला जाता है। जबकि घी बनाने की शुरुआत भारत में हुई थी और इसे साबित करने के लिए पर्याप्त प्रमाण दर्ज हैं। वैदिक काल 3000 से 2000 ईसा पूर्व से ही आहार और धार्मिक उद्देश्यों से व्यापक तौर पर इसका इस्तेमाल होता रहा है। घी का बाज़ार घरेलू स्तर पर और सुसंगठित दुग्ध प्लांटों से प्लांटों में निर्मित एक सुस्थापित बाज़ार है।
मक्खन और Ghee Processing यूनिट में इस्तेमाल होने वाले उपकरण। कच्चा दूध रिसेप्शन डॉक। डेयरी प्लांट में जिस स्थान पर दूध सबसे पहले पहुँचता है और प्राप्त किया जाता है और स्वीकार करने के बाद श्रेणीबद्ध किया जाता है, उस स्थान को कच्चा दूध रिसेप्शन डॉक के नाम से जाना जाता है। दूध को या तो कनस्तरों में या टैंकरों में डेयरी प्लांट को प्रदान किया जाता है। चूँकि दूध का अतिरिक्त प्रसंस्करण मुख्य रूप से उसकी गुणवत्ता पर निर्भर करता है, इसलिए दूध को स्वीकार करने का निर्णय दूध पहुँचाने के तुरंत बाद और अच्छी तरह छानबीन करने के बाद किया जाना चाहिए। रिसेप्शन में शामिल है उतारना, श्रेणीबद्ध करना, पहुंचाना, नमूना लेना, परीक्षण करना, तौलना या मापना और दर्ज करना, डंपिंग और पंपिंग। भंडारकरण टैंक या स्टोरेज टैंक। स्टोरेज टैंक वे कंटेनर हैं जिनमें अल्प या दीर्घकालीन भंडारण के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले गर्म या ठंडे तरल पदार्थों को रखा जाता है। दुग्ध उद्योग में स्टोरेज टैंकों को संरचना और गर्मी परिरक्षण क्षमता के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। स्टोरेज टैंक कई आकृतियों में मिलते हैं, जैसे लंबवत और क्षैतिज बेलनाकार, खुला सिरा और बंद सिरा, सपाट पेंदी, शंकुनुमा पेंदी, ढाल पेंदी और थालीनुमा पेंदी। मिल्क चिलर या द्रुतशीतक। दूध का द्रुतशीतन दूध में मौजूद सूक्ष्म जीवों को बढ़ने से रोकने के लिए काफ़ी हद तक कम तापमान पर कच्चे दूध को तेज़ी से ठंडा करने की प्रक्रिया है। द्रुतशीतन प्रक्रिया में दूध के तापमान को घटाकर 10 डिग्री सेंटीग्रेड से कम अच्छा हो यदि 3 से 4 डिग्री सेंटीग्रेड कर देना चाहिए। मिल्क सेपरेटर या दूध विभाजक। यह एक केंद्र पसारी उपकरण है जो दूध में से मलाई और मलाई रहित दूध को अलग कर देता है। होमोजेनाइजर या एक रूपक। एक रूपन दो परस्पर अघुलनशील तरल पदार्थों का एक समान मिश्रण तैयार करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली प्रक्रिया है। इसके तहत दोनों में से एक तरल पदार्थ को घुमाया जाता है, जिससे उसके बेहद छोटे छोटे कण दूसरे तरल पदार्थ में एक समान रूप से बंट जाते हैं। पाश्चराइजर या पास्तुरीकारक। दूध का पास्तुरीकरण दूध को 30 मिनट तक तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड पर या 15 सेकंड तक बहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करने की प्रक्रिया ताकि खाद्य पदार्थ को खराब रोगी या अवांछित किण्वन कर सकने वाले सूक्ष्म जीव मर जाएँ। पास्तुरीकरण के बाद दूध को तुरंत 5 डिग्री सेंटीग्रेड या उससे कम तापमान पर ठंडा किया जाता है। पास्तुरीकरण का उद्देश्य उपभोक्ताओं के लिए दूध की सुरक्षा और दूध उत्पादों की गुणवत्ता और उपयोग जीवन काल को बढ़ाना है। मक्खन या घी पैकेजिंग मशीन। अधिकांश मक्खन या घी प्रोसेसिंग प्लांटों में तैयार उत्पादों को कंटेनरों में भरने, बोतल बंद करने, गढ़ने, आकार देने और काटने के लिए ऑटोमेटेड मैकेनिज्म प्रोसेस लाइन का इस्तेमाल होता है। ये मशीनें खाद्य उत्पादों को पैक करने के लिए आदर्श उपकरण हैं। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे एक बार फिर से दोहराएँ। कच्चा दूध reception dock, storage tank, milk chiller या दूध द्रुतशीतक, मिल्क सेपरेटर या दूध विभाजक, होमोजेनाइजर या एक रूपक, पाश्चराइजर या पास्तुरीकारक, form fill seal FSS machine, मक्खन या घी पैकेजिंग मशीन। मक्खन बनाने की प्रक्रिया। गाय के कच्चे दूध को डेयरी में भेज दिया जाता है, जहाँ उसे अनलोड करने से पहले भौतिक मानदंडों के माध्यम से उसकी गुणवत्ता की एकरूपता की जाँच की जाती है। उसके बाद उसे सेपरेटर में डाल दिया जाता है। सेपरेटर घूमता है और बाकी बचे तरल में से कच्चे दूध की चर्बी को अलग कर देता है। इस चर्बी को मक्खन क्रीम और बाकी बचे दूध को मलाई रहित दूध कहा जाता है।
उसके बाद मक्खन क्रीम को होल्डिंग टैंक में रखा जाता है, जहाँ एक जैसी एकरूपता को बनाए रखने के लिए उसे हिलाया और मिलाया जाता है। पैस्चराइजर का मानदंड निर्धारित करें और उसमें क्रीम को जाने दें। बैक्टीरियल कल्चर डालें और उसे एजिंग के लिए निर्दिष्ट समय तक खड़ा रहने दें और उसके बाद से चर्नर में स्थानांतरित कर दें। पिछले बैच से चर्नर में कोई कीटाणु न रह गया हो, इसे सुनिश्चित करने के लिए इस बात की जाँच करें कि चर्नर को अच्छी तरह साफ किया गया है या नहीं। चर्नर को क्रीम से सिर्फ आधी दूर तक ही भरें ताकि चर्नर के वेंट से हवा को निकलने के लिए पर्याप्त जगह हो। निर्दिष्ट अंतरालों पर चर्नर को बंद कर दें। चर्नर से हवा को बाहर निकालने के लिए एयर वेंट को खोल दें और चर्नर को चालू करें। इस प्रक्रिया को तब तक दोहराते रहें जब तक मक्खन butter पॉपकॉर्न नहीं बन जाता। Butter पॉपकॉर्न बन जाने के बाद चर्नर को बंद कर दें। ध्यान से देखें कि मक्खन में ध्यान से देखें कि मक्खन से बटर मिल्क अलग हुआ है या नहीं और बटर मिल्क को चर्नर से निकालकर एक कंटेनर में रखें। चर्नर में butter पॉपकॉर्न में हाथ से नमक डालें और चर्नर के ढक्कन को बंद कर दें और नमकीन मक्खन बनने के लिए उसे सील कर दें। चर्नर को लगभग 30 मिनट तक चालू करके रखें। वसा के अणु आगे चलकर गाढ़ा हो जाते हैं और मिलाए गए नमक के साथ मिल जाते हैं और वंछित सुंदरता चली आती है। वांछित सुंदरता चली आती है और परिणाम स्वरूप जो प्राप्त होता है वह है मक्खन। दोष का पता लगने के लिए इस चरण में गुणवत्ता की जाँच की जाती है। मक्खन को मक्खन मोल्डिंग और रैपिंग मशीन में स्थानांतरित करें और ब्लॉकों में मक्खन के परिमाण की माप करें और प्राथमिक पैकिंग सामग्रियों में लपेटें। समय-समय पर पैक किए गए उत्पाद के वजन, बैच कोड, तारीख कोड इत्यादि की जाँच करें। विश्लेषण और मानकों के अनुपालन के लिए पैक किए गए उत्पाद का एक नमूना गुणवत्ता प्रयोगशाला में भेजें। पैक किए गए उत्पाद को खुदरा बाजार में वितरण के लिए भेजने से पहले उसे तैयार उत्पाद भंडारण क्षेत्र में स्थानांतरित करें और एसओपी के बाद उपयुक्त तापमान और भंडारण दशाओं को बनाए रखने हुए भंडारण दशाओं को बनाए रखते हुए उत्पादों को भंडारित करें। तैयार दुग्ध उत्पाद की पैकेजिंग और भंडारण।
तैयार उत्पाद की पैकेजिंग। उत्पाद के पोषण तत्वों को परिरक्षित करने के लिए उत्पाद को पैक करना बहुत ज़रूरी है। पौष्टिक दूध और दुग्ध उत्पादों को उपभोक्ताओं को सर्वाधिक किफायती, स्वास्थ्यप्रद, सुरक्षित और पर्यावरण की दृष्टि से अनुकूल पैक में प्रदान करना पैकेजिंग उद्योग के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। इसलिए सही पैकेजिंग सामग्री और एक तापमान नियंत्रित भंडारण क्षेत्र का चयन करना ज़रूरी है। दुग्ध उद्योग में आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली कुछ सामग्रियों में शामिल है कागज़, पेपर बोर्ड और नालीदार fibre board.
Stock rotation system जैसे एफ़ और एफ़ का इस्तेमाल किया जाता है। F I F O first in first out एक ऐसा स्टॉक रोटेशन सिस्टम है जो प्रसंस्कृत खाद्य को उसी क्रम में भेजता है जिस क्रम में उसका निर्माण हुआ होता है। F E F O first expired first out एक ऐसा स्टॉक रोटेशन सिस्टम है जहाँ पहले सेवन किए जाने वाले उत्पादों को पहले भेजा जाता है।
मक्खन और Ghee Processing Operator की भूमिकाएँ और जिम्मेदारियाँ। आइए अब मक्खन और Ghee Processing Operator की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों पर एक नज़र डालते हैं। सामग्रियों की गुणवत्ता की जाँच करें, बनाए जाने वाले उत्पाद का परिमाण तय करें, इस्तेमाल की जाने वाली और मिलाई जाने वाली सामग्रियों का संयोजन तय करें, सुनिश्चित करें कि सामग्रियों का कम से कम नुकसान हो। निम्नलिखित को दस्तावेजीकृत करें और उनका रिकॉर्ड रखें। कच्चा माल, उत्पादन अनुसूची और प्रक्रिया, तैयार उत्पाद। सुरक्षा और स्वच्छता संबंधी उपाय करें। खाद्य सुरक्षा नियमों और प्रथाओं का पालन करें। सभी प्रकार के अर्धस्वचालित और संपूर्ण स्वचालित यूनिटों को चलाने में सक्षम होना चाहिए। मक्खन और घी बनाने के लिए सभी प्रकार की प्रोसेसिंग मशीनों को चलाने में सक्षम होना चाहिए। क्रमबद्ध उत्पादन को पूरा करने के लिए मशीनों के अबाधित संचालन को सुनिश्चित करना चाहिए। मशीन के उपयोग को अनुकूलित करें। ज़रूरत पड़ने पर औजारों और मशीनों की छोटी मोटी मरम्मत में भाग लेना। सुनिश्चित करें कि सुरक्षा नियमों और विनियमों का पालन किया गया है। दुर्घटनाओं की रोकथाम करें।
उत्पादन के विभिन्न चरणों में उत्पादों की जाँच करना, अच्छी निर्माण प्रथाओं जीएमपी का पालन करना, मध्यवर्ती उत्पादों के साथ साथ तैयार उत्पादों का निरीक्षण करना, उत्पादों की गुणवत्ता और मात्रा को प्राप्त करना, सुनिश्चित करना कि उत्पाद संगठन द्वारा निर्धारित गुणवत्ता मानकों के अनुरूप है। कच्चे माल, पैकिंग सामग्री और तैयार माल के सुरक्षित और उचित भंडारण को सुनिश्चित करना। उत्पादन के बाद उपकरणों की उचित साफ सफाई और कीटाणुनाशन को सुनिश्चित करना।